Welcome to our channel Civil Inside. तो आज हम पढ़ेंगे Euler's column theory का case number four, expression for crippling load when one end of the column is fixed and the other end is hinged. तो एक केस नंबर फोर है, इससे पहले हम तीन केसेस कर चुके हैं, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो आज का लेक्चर शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Civil Inside को नहीं सब्सक्राइब करा तो अभी कर लीजिए। तो देखो case four, expression for crippling load when one end of the column is fixed and the other end is hinge. तो मतलब कि एक एंड हमारा फिक्स्ड होएगा और एक हमारा हिंज होगा, ठीक है। हमें सारे केसेस करते आ रहे हैं तो ये भी आपको इजी लगा है, थोड़ा सा अलग सा है ये बस। Consider column A B of length L and uniform cross sectional area fix at the end A, fixed at the end A and hinge at the end B, ठीक है। कि हमने ए पे हमारा फिक्स्ड है और बी पे हमारा हिंज है। Let P is the crippling load at which the column has buckled, has just buckled था ये, मतलब कि यहाँ से भी लोड लगा, यहाँ से भी लोड लगा, बस अभी जस्ट बकल हुआ ही है। बकल का मतलब ऐसे बस एक मुड़ा सा ही है, ठीक है। ये हमारा डॉटेड कॉलम था, अभी ऐसे बकल सा हो गया, ठीक है। अब देखो, अब इसमें एक नई चीज क्या है, there will be fixed end moments M O M naught, sorry M naught at the fixed end, ठीक है। ये तो पहले भी हम करते आ रहे हैं, तो हमारी एम नॉट यहाँ पे हमारी फिक्स्ड एंड पे लगेगी मूवमेंट, ठीक है, fixed end moment. This will try to bring back the slope of deflected column zero at A, ठीक है। मतलब कि ये हमारी जो मूवमेंट होगी ना, ये हमारे डिफ्लेक्टेड कॉलम को ना वापस लाने की कोशिश करेगी, ठीक है। बकल तो हो गया लेकिन फिर भी एक बार हमारी कोशिश करेगी, ठीक है। Hence it will be acting anti clockwise at A, तो एंटी क्लॉकवाइज हमारी ये ए पे लग रही है, ठीक है। अब देखो हमने कहा कि बकल हुआ है, इसका मतलब the fixed end moment M naught needs to be balance, ठीक है। तो ये हमारी एम नॉट बैलेंस होनी चाहिए, ठीक है, कि अगर ऐसे को लग रहा है तो हमें ऐसे को भी हमारे कुछ ना कुछ लगाना पड़ेगा, ठीक है। Therefore it will be balance by horizontal reaction H at the top end B. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी ऐसे एच एक हॉरिजॉन्टल रिएक्शन हमने दिखा दी जो कि हमारी बी पे ऐसे लग रही है। तो इसका मतलब कि हमारी ये पूरी अच्छी तरह से हमारी बैलेंस हो गई, हमारी फिक्स एंड मूवमेंट, ठीक है। हमारी जो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन है इसको बैलेंस कर रही है, ठीक है। ये तो आपको अच्छे से समझा गया, तभी मैंने रेड से लिखा है। वैसे तो ये मैं खुद को बोल के भी समझा सकता था, लेकिन मेरे ख्याल से आपको लिख के मैंने रख दिया ना तो आपको और अच्छे समझ आएगा, ठीक है। अब देखते हैं आगे। तो देखो आगे आता है consider section at a distance x from the end A. तो जैसे कि हमने इस डायग्राम में देखा, देखो यहाँ से एक्स डिस्टेंस में हमने एक सेक्शन ले लिया, ठीक है। यहाँ पे इस पे हम खड़े हैं, ठीक है। अब उन्होंने कहा है let y deflection, let y is equal deflection at the section. तो हमारी वाई पे जो हमारी सेक्शन है ना, यहाँ पे वाई डिस्प्लेसमेंट हुई है, ठीक है। वाई डिस्प्लेसमेंट हुई है मतलब कि लेटरल डिस्प्लेसमेंट हुई है, या फिर हम इसे डिफ्लेक्शन भी कह देते हैं, ठीक है। M naught is equal fix end moment at A, तो हमारी एम नॉट हमारी fix end moment at A है, क्योंकि फिक्स्ड हमारे यहाँ पे लगा हुआ है ना, फिक्स्ड है। H is equal to horizontal reaction at B, तो हमारी यहाँ पे एच हमारी हॉरिजॉन्टल रिएक्शन एट बी, हमने सारा कुछ बता दिया कि क्या क्या चीजें हैं, ठीक है। अब देखो अब इसका फॉर्मूला क्या है, देखो आपको पता है हर कहीं हम मूवमेंट निकालते हैं तो मूवमेंट निकालनी है, एट सेक्शन निकालनी है, ठीक है। सेक्शन जो हमारा इस पॉइंट पे एक तरह का, इस पे हमें अपनी मूवमेंट निकालनी है, तो उसका क्या आएगा, देखो moment due to crippling load at section, ठीक है। एक तो हमारी Crippling Load की वजह से जो हमारा आएगा, ये जो हमारा लोड लगा हुआ इसकी तरफ से हमारी जो मूवमेंट आएगी।
और एक हमारी क्या होगी moment due to horizontal reaction at B, ठीक है। अब जो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन आ गई अब उसकी भी तो मोमेंट हम काउंट करेंगे ना, है ना। हमने सारे लोड की तो कर दी, लेकिन ये अब जो हमने एच लगाया अलग से, ठीक है ना, इसको बैलेंस करने के लिए एम नॉट को, तो उसकी भी हमें मोमेंट निकालना पड़ेगा। तो कैसे निकलेगा, देखो moment due to crippling load at section तो आपको पता है माइनस पी इंटू वाई, ठीक है, पी इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या आएगा इस सेक्शन पे वाई, ठीक है। अब माइनस कैसे आया वो आपको पता है, अगर जिस जिसने मेरा लेक्चर नंबर वन लगाया है केस नंबर वन, उसमें मैंने आपको साइन कन्वेंशन करवाया था। तो देखो मैंने यहाँ पे भी लिखा हुआ है मूवमेंट जब जब हमारी इस तरह का हमारा बकल होता है कॉलम अंदर को कुछ ऐसे को होता है तो हमारी पॉजिटिव आती है, जब जब हमारी ऐसे सर्कल से ऐसे को बनता है बाहर का तब तब हमारी मूवमेंट नेगेटिव आती है। तो वैसे ही हमारा यहाँ पे बना, अभी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे कुछ इस तरह है, तो ये हमारे ऐसे नेगेटिव हो गया, ठीक है, minus P into Y plus, ठीक है, यहाँ पे हमने प्लस लिखा हुआ है, तो प्लस करने की मूवमेंट हमें सारी एक साथ चाहिए, तो प्लस हमारा क्या है H into L minus X, moment due to horizontal reaction at B. तो देखो एच पे खड़े हैं, ठीक है, एच पे खड़े हैं, हमें इस सेक्शन की चाहिए, है ना, इस सेक्शन मतलब कि इसका ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये हो जाएगा, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमारा क्या होएगा एल माइनस एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है देखो एल माइनस एक्स, यहाँ पे हम खड़े हैं, ठीक है, ऐसे हमारी रिएक्शन लगी है, इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस इस तरफ आएगा ना, हमारा ऐसे आएगा परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो यहाँ पे हमारा देखो इस सेक्शन पर और है, तो देखो फोर्स यहाँ पे लग रही है, ठीक है, ये यहाँ पे है, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये हो गया, तो ये पूरा आपका परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना आता है एल माइनस एक्स, तो हमारा ये एल माइनस एक्स हो गया, पूरा एल है ये एक्स है, तो ये एल एल माइनस एक्स, तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है, तो H into L minus X, ठीक है। और अब ये तो निकल गया मोमेंट एट सेक्शन निकल गया, और हमें पता है कि मोमेंट क्या होता है E I D square Y by D X square, ये भी आपको पता है, ठीक है। अब हम करते हैं इक्वेटिंग टू मोमेंट्स, ठीक है। थोड़ा जल्दी मैं इसलिए करा रहा हूँ कि एक्सप्रेशन का इतनी जरूरत नहीं है, मतलब कि ये डेरिवेशन की इतनी जरूरत नहीं है जितना हमें एक्सप्रेशन की है, फिर भी डेरिवेशन में इसलिए करा रहा हूँ ताकि आपको अंडरस्टैंड रहे कि कहाँ से आपका एक्सप्रेशन आया है। देखो equating two moments we get, तो हमने इन दोनों को इक्वेट कर दिया, तो देखो ऐसे हमारे E I D square Y by D D X square हमारा is equal to minus P into Y plus H into L minus X, ये सारा आपका इक्वेट कर दिया हमने। यहाँ पे आई आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है और ई आपका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है। तो अब देखते हैं आगे, तो देखो हमने आगे अगर अब पी इंटू वाई को हम इस तरफ ले आए तो पॉजिटिव हो गया, तो E I D square Y by D X square plus P into Y equal to H L minus X ऐसे हो गया। अब हमने यहाँ पे कर दिया डिवाइड बाय, हमने यहाँ पे सॉरी ऐसे ही डिवाइड बाय ई आई कर दिया सारी इक्वेशन को। तो देखो यहाँ से हमारे D square D square Y by D X square बन गया plus P by E Y sorry E I into Y equal to H by E I L minus X, ठीक है। अब हमने into P into P P by P कर दिया, ठीक है, मतलब कि हमने ऊपर भी पी मल्टीप्लाई कर दिया नीचे भी, ठीक है, सिर्फ यहाँ यहाँ तक का, ठीक है, ये सारा यहाँ यहाँ तक का है, ठीक है, सिर्फ यहाँ यहाँ तक कि हमने ऐसे करा तो उससे हमारी ना ये इक्वेशन बन जाती है, ठीक है। आप देख सकते हैं हमने एक पी तो हमने यहाँ ले आए और एक पी एच बाई पी के नीचे लगा दिया, एक हमने ऐसे पी के नीचे कर दिया, एक पी हमारा यहाँ पे ऐसे लग गया, ठीक है। अब देखो अब जो ये चीज बनी है ना, ये इक्वेशन पता है क्या बनी है, डिफरेंशियल इक्वेशन बनी है। तो आपने पढ़ा होगा डिफरेंशियल इक्वेशन, आपने उसमें क्या बोलते हैं अपने प्लस वन प्लस टू में, तो वहां पे आपको पता है इसका सोल्यूशन भी निकलता है। सोल्यूशन तो ये हो गया, देखो एक तरह का हमारा ये हमारा ये सोल्यूशन है इस चीज का, ठीक है, ये हमारा सोल्यूशन है डिफरेंशियल इक्वेशन का। अब मैं आपको बता देता हूँ, एक बार रिकॉल करा देता हूँ थोड़े से डिफरेंशियल इक्वेशन कैसे होती है। जैसे इसमें क्या होता है, देखो d square y by d x square, ठीक है, प्लस, ठीक है, alpha square y is equal to h by E I, h by E I, इसके साथ ही कर रहा हूँ मैं, h by E I L minus x, ठीक है, आपका कुछ इस तरह ही बनाना है ये h by E I L minus x, ठीक है। अब आपका ये ऐसे बन गया। तो अब इसका आपको अब सोल्यूशन भी निकालना है। तो सोल्यूशन आपको पता, आपने प्लस वन प्लस टू में पढ़ा है, तो इसका सोल्यूशन क्या आएगा, y is equal to C one cos alpha x. देखो यहाँ पे अल्फा स्क्वायर क्या है, देखो यहाँ पे मैं बताता हूँ अल्फा स्क्वायर हमारा क्या है, पी बाई ई आई, ठीक है। अब यहाँ से अल्फा क्या हो जाएगा हमारा under root P by E I, ठीक है। तो अभी हमारा देखो यहाँ पे आता है under root P by E I हमारा तभी आ रहा है, ठीक है। Alpha x plus C two sine हमारा फिर अल्फा एक्स, ठीक है। ये ऐसे हो गया, देखो साइन पे भी आ गया ना x under root P by E I, क्योंकि हमारा सिंपल अल्फा क्या हमारा under root P by E I, ठीक है, ये आपको अच्छे से समझ आ रहा है। प्लस अब देखो प्लस में हमारा देखो यहाँ पे क्या आता है एच बाई ई आई, ठीक है, ये हमारा तो ये तो सेम रहेगा एल माइनस एक्स, ठीक है। इन टू में यहाँ पे देखो अल्फा स्क्वायर हो जाता है, ठीक है, इन टू में यहाँ पे अल्फा स्क्वायर हो जाता है, तो यहाँ से आपकी ये वैल्यू आ जाती है सारी आपकी। अगर आप इसको आगे सॉल्व करते जाओगे तो आपका ये सोल्यूशन आ जाता है, ठीक है। ये आपको दिखाने की जरूरत नहीं, अगर एग्जाम में बाई चांस आ गया एक्सप्रेशन ड्राइव करना, वैसे तो नहीं आता, हमेशा इस पे न्यूमेरिकल आता है, वो भी हम इस पर बात करेंगे अभी, नहीं तो अगर आपको आता भी है ना तो आपको ये चीजें लिखने की ज्यादा वैसे जरूरत नहीं है। आप सिंपल यहाँ लिख सकते हो कि as this is differential equation the solution of this differential equation is this, ठीक है। आप सिंपल ये लिख सकते हो कि इसका सोल्यूशन ये है, ठीक है। अब आपकी इक्वेशन बन गई, हम इसको नंबर वन लिख देते हैं, ठीक है। अब देखो बाउंड्री कंडीशंस आती है, देखो बाउंड्री कंडीशंस पे क्या आएगी, एट ए और एट बी दो ही तो आ सकती है, एक हम यहाँ खड़े हैं एक हम यहाँ खड़े हैं, बस यहीं तक तो हमें एंड्स पे लेके चलते हैं, ठीक है। तो एट ए और एट बी पे चलेंगे, तो एट ए पे देखो एक्स इक्वल जीरो, यहाँ मैं आपको दिखाया था, देखो x is equal to zero, यहाँ पे एक खड़े हैं तो x equal to zero, y भी आपका जीरो है। और एक चीज और जीरो हो जाती है, वो क्या चीज हो जाती है हमारी d y by d x, क्यों, because it is a fixed end, ये फिक्स्ड एंड पे है। ये अगर आप पूछोगे कहाँ पे बताया था, सबसे फर्स्ट लेक्चर में बताया था, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखो यहाँ पे मैंने फर्स्ट लेक्चर में बताया था, देखो for a fixed end deflection and slope are zero, देखो y इक्वल जीरो तो हमने लिख दिया, और डिफ्लेक्शन जो हमारी सॉरी स्लोप आती है d y by d x वो भी हमारी जीरो हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने वही चीज आपको यहाँ पे लिखी है, तो d y by d x equal to zero हो जाती है, ठीक है। और एट बी पे आपका देखो क्या हो जाता है, एट बी पे देखो जब हम बी पे पहुंच गए तो हमारी एक्स जो है वो पूरी एल हो जाएगी, पूरी एल हो जाएगी, डिफ्लेक्शन हमारी जीरो ही हो जाएगी, ठीक है, वाई इक्वल टू जीरो रहेगा, ठीक है। अब बाउंड्री कंडीशन आ गई, अब इस पे लगाते हैं और देखते हैं आगे क्या मिलता है हमें। तो देखो सबसे पहले हमारी क्या थी, at A x equal zero y equal zero और स्लोप भी हमारी d y by d x equal to zero, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा है substituting these values in equation one we get, ठीक है। अब हमें सारी वैल्यूज इसमें पुट करते हैं। देखो अब क्या है, y इक्वल टू जीरो भी हमने डाल दिया और सी वन अब x जीरो हो जाएगा तो पूरी जीरो हो जाएगा, कॉस जीरो डिग्री हो जाएगा, प्लस सी टू वैसे साइन जीरो डिग्री हो जाएगा, प्लस एच, अब देखो यहाँ पे एल, ठीक है, h into L by P है ना, तो यहाँ पे देखो h by P L minus zero ही हो गया, एक्स हमारा जीरो तो एल माइनस जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से सिंपल आपका h into L by P रह जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको पता है कॉस जीरो आपका वन होता है, साइन जीरो जीरो होता है, तो वही मैंने यहाँ पे लिखा है सी वन इंटू वन लिख दिया, यहाँ पे सी टू इंटू जीरो, तो बाकी ये तो सेम ही रहेगा एच एल बाई पी। तो यहाँ से आपका सी वन क्या निकल जाएगा, is equal to minus h into L by P. तो यहाँ पे आपका सी वन तो निकल गया, ठीक है। अब सी वन निकल गया, हम सी टू भी तो निकालना पड़ेगा ही ना, तो सी वन निकल गया, सी टू भी निकालते हैं। अब हम कहते हैं differentiating equation one with respect to x we get, ठीक है। अब मैंने आपको पहले बहुत बार बताया, आपको पहले वाले केसेस में बताया कि जब जब हमें d y by d x दिया होता है, जैसे हमने ऐसे फिक्स्ड एंड से निकाल लिया, तो आपको हमेशा याद रखना एक थंब रूल्स है, मेरी तरफ से थंब रूल है, ऐसे कोई है नहीं यूनिवर्सल, कि हमेशा आपको डिफ्रेंशिएट करना ही करना है इक्वेशन वन को, ठीक है, तभी आपका ये लागू होगा, d y by d x equal zero होगा, ठीक है। तो मैंने इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया, ठीक है, इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया तो आपको पता है कॉस का जब साइन में होगा तो नेगेटिव आ जाता है, नेगेटिव माइनस साइन आ जाता है, ठीक है। बाकी आपको पता है सारी डिफ्रेंशिएट कैसे होता है, तो वही हमने सेम यहाँ पे ऐसे लिख दिया, ठीक है। पूरा देखो d y by d x आ जाएगा, ठीक है, वाई का is equal to C one, ये मैंने माइनस वन लगा दिया, साइन ये ऐसे पूरा हो जाएगा। इसकी डिफ्रेंशिएट करोगे तो देखो कांस्टेंट अकेला रह जाएगा, कांस्टेंट आपका वन हो जाएगा, बाकी ये आपका ऐसे आ जाएगा, ठीक है। प्लस सी टू कॉस आपका ऐसे, सॉरी कांस्टेंट बोल के वेरिएबल आपका ऐसे एक्स हमेशा वन हो जाएगा, बाकी आपका कांस्टेंट एज इट इज आ जाएगा, ठीक है, माइनस एच बाई पी, ठीक है। अब एच बाई पी का भी मैं आपको बताया था, देखो एल माइनस एक्स का है ना, तो देखो अब यहाँ पे आपको पता है, तो देखो आपको पता है यहाँ से क्या होएगा, देखो एच बाई पी इंटू एक बार एल हो जाएगा, मैं यहाँ पे आपको लिख के दिखा दूं, देखो एच बाई पी इंटू में आपका एल हो जाएगा minus h by P x हो जाएगा, ठीक है। ये तो आपका पूरा कांस्टेंट हो गया तो जीरो हो जाएगा, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये करेंगे तो देखो इसका सिर्फ वन हो जाएगा, ये आपका एज इट इज ऐसे आ जाएगा, तो वही हमारा यहाँ पे आया तो माइनस एच बाई पी, ठीक है, ये आपको अच्छे समझ आ गया। अब देखो ये सिंपल दोबारा से आपको ना ये वाली बाउंड्री कंडीशंस दोबारा आपको इसमें पुट करनी है, ठीक है। अगर आप इसमें पुट करोगे तो आपको फिर से वही आ जाएगा, देखो साइन एक्स जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे भी एक्स हमारा देखो यहाँ पे जीरो था तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, d y by d x भी हमारा यहाँ पे जीरो हो जाएगा, ठीक है। ऐसे आप सब कुछ डालोगे तो देखो आपका सिंपल सी टू रह जाएगा, क्योंकि कॉस जीरो डिग्री वहाँ पर वन होता है और साइन जीरो डिग्री जीरो होता है, ठीक है। अब आप ऐसे हो जाएगा, तो देखो अब C two under root P by E I minus H P, ठीक है, यही आपकी चीज रह गई है, बाकी सारा तो जीरो जीरो। आप इधर लेके जाओगे तो C two equal to h by P under root E I by P रह गया, ठीक है। अब आपकी ये चीज रही हमारा अब सी टू आ गया, तो अब देखते हैं आगे क्या करना है। अब हमारा सी टू तो आपको अच्छे से पता चल गया ना कैसे आया, बस आपको यहाँ पे एच बाई पी आप इधर लेके गए, ठीक है, बस, और आपका सी टू यहाँ पे आपका देखो रेसिप्रोकल हो जाएगा। जब ये चीज आप इधर लेके जाओगे तो देखो ई आई बाई पी हो गया, पहले पी बाई ई आई था, अब ई आई बाई पी हो गया। अब देखते हैं आगे, तो देखो अब हमारी वैल्यूज तो आ गई सी वन और सी टू की, तो हम कहते हैं कि substituting value C one and C two in equation one we get. तो हमने जो हमारी इक्वेशन वन थी इसमें हमने सारी वैल्यूज डाल दी सी वन और सी टू की। सी वन की हमारी थी minus H into L by P और सी टू की तुम्हारी H by P under root E I by P. तो हमने सारा कुछ डाली तो आपकी कुछ इस तरह की इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है। इक्वेशन वन में पुट करिए तो हम इसे इक्वेशन टू ले लेंगे, तो आपको अच्छे समझ आएगा ना। हमने बस ये सिंपल यहाँ पे वैल्यूज डाली, देखो सी टू की यहाँ पे डाल दी, सी वन की आपने यहाँ पे डाल दी, माइनस साइन है। आप ये साइंस मत भूलना, साइंस से भी बहुत ज्यादा मैटर करता है ये, ठीक है। अब कहते हैं अब ये तो हो गया, ठीक है। अब हमने देखो अब क्या निकालना है, पी की वैल्यू निकालनी है। तो अब हम आते हैं सेकंड कंडीशन पे, जो कि हमारी बाउंड्री कंडीशन सेकंड है, at B x is equal to L और वाई इक्वल टू जीरो रहता है, ठीक है। अब ये वाली वैल्यूज हम सारी इसमें पुट करेंगे, ठीक है। Substituting this values in equation two, आप लिख दोगे ये, तो देखो जीरो, ठीक है, वाई हमारा zero minus H L by P cos, आपका देखो एक्स की जगह एल आ जाएगा, ठीक है, एक्स की जगह एल आ जाएगा। देखो यहाँ पे एक्स था तो यहाँ पे एल आ गया, प्लस ये सब, और यहाँ पे देखो ये तो आप समझ जाओगे plus H by P L minus L हो जाएगा, ठीक है, एल माइनस एल, तो ये सारा टर्म ही कट जाएगी, ठीक है। तो आपका ऐसे जीरो हो जाएगा, ये इक्वल टू जीरो, तो ये सारी ऐसी टर्म ही कट गई, ठीक है, ये चीज होगी। देखो अब क्या, अब माइनस एच एल कॉस वाली है ना ये, तो हम इसको इधर ले जाते हैं, ठीक है, तो हम इसको इधर ले जाते हैं, तो मैंने हमने यहाँ पे पॉजिटिव होगी, तो H L by P cos under sorry bracket में L under root P by I, तो वैसे ही इधर साइन में भी वही सेम, ठीक है, पॉजिटिव में हो गई, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, देखो अब यहाँ से आपको पता चल रहा है कुछ ना कुछ चीजें कटेंगी, ठीक है, ये इन चीजों में मुझे लग रहा है कि कुछ ना कुछ कटेगा, ठीक है। तो हमने साइन जानबूझ के मैंने साइन इधर रखा है, कॉस मैं आपको कह रहा हूँ इधर ले गया, लेकिन कॉस मैंने इस तरफ रखा है, क्यों रखा है वो अभी आपको पता चलेगा। तो देखो अब यहाँ पे मैंने साइन यहाँ पे आ गया, अब ये सारी चीजें मैं इधर लेके, ठीक है, सारी चीजें मैं इधर ले गया, तो ये सारी रेसिप्रोकल हो जाएगी, ठीक है। तो पी ऊपर आ जाएगा, एच नीचे आ जाएगा, तो दोबारा से under root P by E I हो गया। तो यहाँ से आप देख सकते हो ये वाला एच इससे एच से कट जाएगा, ये वाला पी इस पी से कट जाएगा, ठीक है, ये चीजें कट जाएंगी, तो आपके पास पता है क्या बचेगा, कुछ इस तरह बचेगा, ठीक है। यहाँ से आपका एक चीज तो ये बच गई, ठीक है, और आपका एक एल बची है, ठीक है। अब आपका ये चीज बन गई, देखो साइन ब्रैकेट में L under root P by I, ये एंगल है, is equal to L under root P by I, ये सिंपल वैल्यू है, कॉस ये फिर एंगल है, ठीक है, L under root P by E I, ठीक है। अब आप देखो सारी चीजें सेम सी है, तो हम देखो कॉस को इसके नीचे ले सकते हैं, तो साइन बाय कॉस आपको पता है, साइन बाय कॉस आपका क्या होता है, टेन होता है, ठीक है। वही चीज आपको आगे आपको दिखाता हूँ मैं। तो देखो वही चीज मैंने आपको कहा था, देखो टेन हो गया L under root P by E I और equal to L under root P by E I, ठीक है। अब देखो the solution of the above equation मैंने यहाँ पे सीधा लिख दिया कि देखो टेन की वैल्यू यहाँ पे ये जब कब होएगी 4.5 रेडियंस पर होएगी, तो मतलब ये L under root P by E I is equal to 4.5 radians. जैसे हम आगे करते आ रहे हैं कि हम कहते हैं ना यहाँ पे जैसे हमारी वैल्यू होती है साइन जीरो डिग्री कब होएगा, ठीक है, साइन जीरो साइन जीरो की वैल्यू कब आएगी, जीरो डिग्री पर आएगी, आगे ऐसे सो ऑन हम कर देते हैं ना, तो वैसे हमने इसमें करा था। लेकिन ये थोड़ा सा ना प्रैक्टिकल वैल्यू से भी हमारा होता है, तो हमारे हिट एंड ट्रायल मेथड से सारा कुछ करके ना तो आपको 4.5 रेडियंस निकलता है, ठीक है, इसकी वैल्यू आपकी 4.5 रेडियंस निकलती है, ठीक है। तो आपको अच्छे समझ आएगा, मतलब कि टेन यहाँ पे आप देख सकते हो कि टेन हमारा यहाँ पे देखो tan L under root P by E I, ये जो हमारा ये था हमारा ये चीज़ थी is equal to देखो L under root P by E I क्या है हमारे equal to four point five radians है, ठीक है। ये हमारे हिट एंड ट्रायल मेथड से करके है ये सारा कुछ, तो हमारा ऐसे आ गया, ठीक है। टेन से आपका देखो ये टेन से टेन कट जाएगा सारा, ठीक है। ये हमारे यहाँ पे भी टेन था, टेन फोर पॉइंट फाइव रेडियंस, तो यहाँ से टेन से टेन कट जाएगा, तो यहाँ पे सिंपल ऐसे रह जाएगा, ठीक है। L under root P by E I equal to four point five radians, ठीक है। जल्दी मैं इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि अभी हम एक्सप्रेशन जस्ट पहुंचने वाले हैं, ठीक है। देखो अब हम करते हैं स्क्वेयरिंग। देखो यहाँ से अगर आप स्क्वेयरिंग करो तो हमारा जो फोर पॉइंट फाइव रेडियंस है ना, अगर आप इसका स्क्वेयरिंग करो तो ना हमारे तकरीबन तकरीबन ना ये टू पाई स्क्वायर तक आता है, ठीक है। अगर आप इसका स्क्वेयरिंग करो तो आपको पता है क्या वैल्यू आएगी, तो टू पाई स्क्वायर के तकरीबन आता है, ठीक है। हमने रेडियंस को पाई में कर दिया, ठीक है, पाई में कर दिया, ठीक है। रेडियंस में आपको पाई में करना आता है, तो अगर आप इसका भी स्क्वायर करो तो ट्वेंटी पॉइंट टू फाइव आएगा, तो उसको हमने तकरीबन टू पाई स्क्वायर लिख दिया, ठीक है। ऐसे आपको स्क्वेयरिंग करने के बाद पी की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। ये एक्सप्रेशन आ गया, बस ये Crippling Load का आपको एक्सप्रेशन आ गया Case-4 के लिए, Crippling Load, ठीक है, Case-4 के लिए जब हमारा एक एंड फिक्स होता है और एक हमारा हिंज होता है। तो बहुत ही थोड़ा सा टफ था, बस ये वाला पोर्शन आपको शायद थोड़ा सा ना समझ आए क्योंकि हिट एंड ट्रायल मेथड होते हैं। कोई भी बुक उठाओगे ना आप, उसमें सीधा ही आपको दिया होगा बस the solution of the question is four point five radians, ठीक है। ऐसे आपकी वैल्यू आएगी। तो ये आपको C T M commit to memory मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है तीन केसेस में कि आपको ये वाला एक्सप्रेशन जरूरी है, ये आपको याद होना चाहिए। बाकी आपको डेरिवेशन नहीं आती कोई बात नहीं, मुझे सिर्फ आपको बताना था कि ये एक्सप्रेशन आया कहाँ से, तो सी टी एम ये याद रखना और ये Case-4 के लिए, ठीक है। बस वैसे तो आपका यहाँ तक ये खत्म हो जाता है, ठीक है। आपको मेन यही चीज थी, ठीक है, एक्सप्रेशन फॉर Crippling Load, ठीक है, यही था आपका। लेकिन कभी कभी ना कोई टीचर होता है ऑल्टरनेट मेथड भी करवा देते हैं इक्विवेलेंट कॉलम का, ठीक है, मतलब कि सेम कॉलम है, ठीक है, विद इफेक्टिव लेंथ होती है। देखो अगर आप ये जो हमारा ना ये वाला फॉर्मूला सेम होता है, ये हमारा हर एक के लिए इक्विवेलेंट कॉलम के लिए सेम होता है, तो हम इसको और इसको कंपेयर करके ना इफेक्टिव लेंथ निकालते हैं, ठीक है। अगर आप इसको और इसको कंपेयर करोगे तो हमारी इफेक्टिव लेंथ क्या होगी, L is equal to L by root two, ठीक है, एल बाई रूट टू। अब देखो अगर आप इसमें ये वैल्यू डालोगे तो देखो आपके क्या आएगा, देखो pi square E I divided by, देखो अगर आपने एल ई स्क्वायर में आपने ये वाली वैल्यू डाली तो एल स्क्वायर बाई टू और टू ऊपर चला जाएगा, तो two pi square E I by L square. तो देखो सेम यही बन गई ना, बस यही चीज होती है, यहाँ से आपकी इफेक्टिव लेंथ निकलती है। मैंने हर केस में आपको अच्छे से समझाया और सिर्फ पहले केस में आपका इक्वल बनता है, ठीक है। तो आपको ऐसे कभी कभी आ जाता है, कभी कभी ना थोड़ा सा घुमाने के लिए आपको इफेक्टिव लेंथ दे देते हैं, तो कभी कभी कहते हैं कि यार आपकी लेंथ ही है तो आप इक्विवेलेंट कॉलम निकालो, ठीक है, इक्विवेलेंट कॉलम के लिए Crippling Load निकालो, तो आपको कुछ ऐसे दे सकते हो, ठीक है। ये आपको अच्छे समझ आ गया ऑल्टरनेट मेथड, ठीक है। अब एक चीज और होती है इसमें, क्या होता है आपको कभी कभी ना सेफ लोड भी दे देते हैं कि सेफ लोड भी निकालो, तो सेफ लोड का फॉर्मूला क्या आपका, Crippling Load by factor of safety, ठीक है। Crippling Load आपने अभी यहाँ से निकाला, फैक्टर ऑफ सेफ्टी आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, तो उससे आप आराम से अच्छे से निकाल सकते हो सेफ लोड। तो सेफ लोड का देखो क्या मतलब होता है वही मैं आपको समझाता हूँ। देखो Crippling Load का मतलब तो क्या हो गया, समझो जैसे थाउजेंड न्यूटन हमारा एक Crippling Load आ गया, ठीक है। Crippling Load मतलब यहाँ पे तो आपका बकल हो जाएगा, हमने कहा था हैज जस्ट बकल, ठीक है। और सेफ लोड आपका आता है कुछ 700 न्यूटन, मैंने हर केस में ये चीज समझाया, हर एक केस में एग्जांपल दिया है, तो 700 न्यूटन आ गया, ठीक है। अब देखो 700 न्यूटन का मतलब कि जब जब आपका लोड 700 न्यूटन तक होगा, 700 न्यूटन तक होगा तो, तो कुछ नहीं होगा कॉलम को। जैसे जैसे आपको 700 बढ़ता जाएगा तो थोड़ा थोड़ा बकल होना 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 शुरू हो जाएगा, उसके चांसेस शुरू हो जाएंगे, ठीक है। ऐसे ऐसे चांसेस शुरू हो जाएंगे, जब भी वो 1000 पे पहुंचा एकदम आपका बकल हो जाएगा, ठीक है। तो बस वही चीज आपको ये बताता है कि सेफ लोड तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी आपको देता है, तो ये चीज आपको समझाता है, ठीक। Crippling Load इसलिए होता है कि यार अगर आपने इससे ज्यादा लोड दे दिया तो इसका मतलब कि आपका बकल हो ही जाएगा, गारंटी है। तो उसके लिए हम एक्सप्रेशन पढ़ते हैं, ठीक है। अब देखो अब हम इस पे करते हैं क्वेश्चन और आपको अच्छे से क्लियर होगा। तो देखो ये आ गया आपका क्वेश्चन, ये सारे पार्ट से मैंने क्वेश्चन सेम कराया है क्योंकि अब मैं इसके बाद ना एक दो चीजें और रह गई, टॉपिक एक रैंकाइन रह गया और Crippling Stress भी रह गया, ये दो चीजें करके ना इसके बाद मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी सारे आपको एक एक करके लेक्चर में समझाता जाऊंगा, लेकिन अभी मैं सिंपल सिंपल क्वेश्चन करा रहा हूँ। तो solid round bar 3 metre long and 5 centimetre in diameter is used as strut with one end is fixed and the other end is hinged. तो हमने ये वाला केस करा है। Determine the crippling load, also find safe load if factor of safety is 3। तो take is equal to 2.0 into ten to power 5। देखो हमें तो पता हमने केस करा तो ये वाला चीज आनी थी, लेकिन अगर आपको एग्जाम में आता है तो सबसे पहले आपको ये चीज देखना है, बाकी सारी चीजें भूल जाओ। जहाँ पे आपको दिख रहा है वहां पे आप अंडरलाइन कर लो, ठीक है। क्वेश्चन में आप अंडरलाइन कर लो कि हाँ भाई हमें ये चीज से याद रहेगा कौन सा केस है, ठीक है। आपको केस पे आप याद कर सकते हो कि मेरे केसेस पे अगर आप चारों देख रहे हो तो case 1, case 2, case 3, case 4 कौन से कौन से है, ठीक है। अब देखो सबसे पहले हमें पता है गिवन लिखते हैं हम सबसे पहले, तो गिवन लिखते हैं, देखो यहाँ पे क्या आएगा गिवन आपका, देखो पहले तो लेंथ आएगी, लेंथ आपकी 3 मीटर है तो कि हम एम एम में कर लेंगे 3000 एम एम, क्योंकि यहाँ पे आपका एम एम है, ठीक है। उसके बाद डायमीटर आपका देखो 5 सेंटीमीटर दिया है तो यहाँ पे 50 एम एम हो जाएगा, ठीक है। ई आपको देखो यहाँ पे दिया हुआ है 2.0 into ten raise to power 5 newton पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। अब देखो आई आता है, अब आई देखो अगर आप क्वेश्चन में देखो मैंने आपको बताया भी था कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, ठीक है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया तो अब किस चीज का निकालना आपको, राउंड है, तो सॉलिड राउंड बार, ठीक है। राउंड बार आ गया तो सर्कल का क्या होता है pi D four by sixty four, ठीक है। तो यहाँ पे पाई क्या आएगा आपका देखो 3.14 इंटू डी का 4, ठीक है, डी की पावर 4, तो 50 ले लो सीधा, 5 लोगे तो दोबारा से आपका एम एम में करना पड़ेगा, तो पहले ही आप एम एम ले लो, डिवाइडेड बाई 64, ठीक है। तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आपकी देखो वैल्यू आती है 30.68 into ten raise to power four M M की पावर 4, ठीक है। आपकी ये चीजें आ गई, ठीक है। अब आपको सिंपल यहाँ पे क्या लिखना है, एस, ठीक है, as one end is one end of strut is fixed and, मैं थोड़ा जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ थोड़ी तभी आपको राइटिंग अच्छी सी नहीं आ रही, and other is hinge therefore, ठीक है, अदर is hinge, ये आपको चीज लिखनी है फिर ही आपको मार्क्स मिलेंगे, अगर आप ये ऐसी चीज नहीं करते तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो देयरफॉर तो देयरफॉर आपको पहले फॉर्मूला लिखोगे आप P is equal to P is equal to आपको क्या है? Two pi square E I by L square, जो कि हमने अभी पढ़ा था, मैं आपको फिर दिखाया, तो अगर आप भूल गए हो, वैसे तो नहीं भूले होगे, तो P is equal to two pi square E I by L square. तो ये चीज़ आ गई। सिंपल आपको वैल्यूज बननी है, वैसे बहुत ईजी होता है और ये क्वेश्चन आते ही आता है। अगर आपके सिलेबस में ये वाला चैप्टर है तो आपको इस पे एक एक क्वेश्चन आएगा और बहुत ईजी आएगा, शायद दस नंबर में आए थे और आपको मार्क्स आराम से मिल सकते हैं पूरे। सिर्फ आपको एक्सप्रेशन याद करना है केस पर। ई का आपकी वैल्यू आती है two point zero into ten raise to power five, I की value thirty point six eight into ten raise to power four divide by L square, divide by L हमारी देखो थ्री थाउजेंड थी का स्क्वायर, ठीक है। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आपकी पी की वैल्यू पता क्या आती है, one three four five seven six newton, ठीक है। मैंने तो करके रखी हुई है, फिर भी शायद मेरे कभी कभी कैलकुलेशन में गलती हो जाती है, तो आप भी एक बार कर लेना, ठीक है। अब मैं बताता हूँ कि आपने पी यहाँ से निकाल लिया। अब मैं कहता हूँ कि आप इफेक्टिव लेंथ लेके ना, जो हमारा ऑल्टरनेट मेथड था, और ऑल्टरनेट मेथड था, इससे भी करके देखना। अगर आपका आंसर इसके आसपास आए, क्योंकि मैंने राउंड ऑफ भी बहुत करे बीच में, अगर आपका आंसर इसके राउंड ऑफ मतलब कि आसपास आया तो मतलब कि आपने सही करा, और आपको ये भी आपको कंफर्म हो जाएगा कि इफेक्टिव लेंथ का भी मतलब कि सेम रहता है, ठीक है, आंसर आपका सेम रहेगा, ठीक है। अब आपको देखो और कहते हैं ऑल्सो फाइंड सेफ लोड। तो आपको सेफ लोड का मैंने फॉर्मूला बताया था, Crippling Load डिवाइडेड बाय आपका फैक्टर ऑफ सेफ्टी। तो Crippling Load आपका क्या है one three four five seven six divided by factor of safety आपकी क्या है थ्री। तो यहाँ से आपका देखो सेफ लोड आता है four four eight five eight point six newton, ठीक है। इससे आपका देखो Case-4 भी खत्म हो गया, यूलर्स थ्योरी भी खत्म हो गया। अगर आप चाहते हो कि आपको एजम्पशंस और लिमिटेशंस पे भी आपको थोड़ा सा डिस्कस करना है तो आप मुझे कमेंट्स में बता देना, मैं उस पर भी लेक्चर बना दूँ, नहीं तो हम इससे आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ये आपको पूरा Case-4 हो गया, इससे हमारी यूलर्स थ्योरी तो होगी। अब इसके बाद हमें Crippling Stress का भी पढ़ेंगे जो कि हमारा रेडियस ऑफ गायरेशन के साथ आता है, ठीक है, थोड़ा सा इफेक्टिव लेंथ के साथ होता है, और एक हम रैंकाइन पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम क्वेश्चंस करेंगे। तो देखो अगर आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और हमारे चैनल Civil Inside को जरूर सब्सक्राइब करना। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।